अब हमारा लास्ट टॉपिक रह गया है differential diagnosis. Schizophrenia disorder और major depressive disorder, bipolar disorder with psychotic और कैटाटोनिक फीचर्स। तो स्किज़ोफ्रीनिया को इन सारे डिसऑर्डर से किस तरह से रूल आउट किया जा सकता है, कैसे डिफ्रेंशिएट किया जा सकता है? तो मैंने आपको पहले भी बताया था कि स्किज़ोफ्रीनिया डिसऑर्डर को रूल आउट करने का तरीका ये है कि सबसे पहली बात कि मूड सिम्टम्स और एक्टिव फेज सिम्टम्स साथ में नहीं आएंगे, और अगर ये दोनों साथ में आएंगे तो मूड सिम्टम्स का टाइम पीरियड कम होना चाहिए, ठीक है। अगर कम होगा तो फिर हम उसे स्किज़ोफ्रीनिया डायग्नोसिस दे सकते हैं, और अगर मूड सिम्टम्स का टाइम पीरियड ज़्यादा है और एक्टिव फेज का टाइम पीरियड कम है तो फिर हम उसे मूड डिसऑर्डर डायग्नोस करेंगे, ठीक है। बिल्कुल यही सेम बात यहाँ पे भी कही हुई है कि स्किज़ो अफेक्टिव डिसऑर्डर में जो है मूड सिम्टम का टाइम पीरियड ज़्यादा होता है, जबकि स्किज़ोफ्रीनिया में मूड सिम्टम का टाइम पीरियड कम होगा, अगरचे मूड सिम्टम्स आएंगे विद एक्टिव फेज सिम्टम्स, ठीक है। उसके बाद स्किज़ोफ्रीनिया डिसऑर्डर और स्किज़ोफ्रीनिफॉर्म डिसऑर्डर में क्या फ़र्क है? तो दोनों के जो टाइम पीरियड है उसमें फ़र्क होता है कि स्किज़ोफ्रीनिया डिसऑर्डर जो है वो छः महीने तक रहता है, जबकि schizophreniform less than six month तक जो है मौजूद होगा, तो फिर हम उसे स्किज़ोफ्रीनिफॉर्म डायग्नोज करेंगे। उसके बाद ब्रीफ साइकोटिक डिसऑर्डर और स्किज़ोफ्रीनिया डिसऑर्डर में क्या फ़र्क है? ब्रीफ साइकोटिक डिसऑर्डर में सारे एक्टिव फेज सिम्टम्स यानी कि साइकोटिक सिम्टम्स सिर्फ एक दिन के लिए उसमें नज़र आते हैं, ठीक है, और जबकि स्किज़ोफ्रीनिया में ये डिस्टर्बेंस छः महीने तक बरकरार रहती है। उसके बाद है डिल्यूजनल डिसऑर्डर, स्किज़ोफ्रीनिया डिसऑर्डर में क्या फ़र्क है? तो डिल्यूजनल डिसऑर्डर में आ, सिर्फ डिल्यूजन्स मौजूद होते हैं, जबकि स्किज़ोफ्रीनिया स्किज़ोफ्रीनिया डिसऑर्डर में पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों सिम्टम्स मौजूद होंगे, ठीक है। उसके बाद पीटीएसडी और स्किज़ोफ्रीनिया डिसऑर्डर में क्या फ़र्क है? तो पीटीएसडी में अगर आपको याद हो तो उसमें फ्लैशबैक्स इंडिविजुअल को आते हैं रिगार्डिंग ट्रॉमा, जबकि यहाँ पे स्किज़ोफ्रीनिया में वो फ्लैशबैक्स नहीं होते बल्कि उससे हेलोसिनेशंस हो रही होती है, ठीक है। तो यहाँ पे इन दो चीज़ों में फ़र्क करना ज़रूरी है, तभी हम अपनी अप्रोप्रिएट डायग्नोसिस बना सकते हैं। So this is all about schizophrenia disorder. Thank you so much.